है तो है गाइज वल्कम बेक तो माई क्रिकेट वानी तो गाइज आज का विडियो इंटरस्टे मुने वाला है तो वीडियो का एंट तक चरूर देखियेगा क्योंकि जानी आज से भी पहले निलामी में किन खेलाडियों को खड़ीदा और इंक भी सेष खेलाडियों को नहीं खड़ी पाया तो वीडियो देखियागा तो सब्सक्राइब को क्लिक जरूर करें को RCBC related वीडियो मिलता रहे तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो गाइस पहले निलावी में RCB ने 8 खेलाडियों को खड़ीदा है तो चलिए जान लेते कि कौन खेलाडियों है तो सबसे पहले आते हैं Aaron Finch Australian Batsman Aaron Finch को 4 करोर 40 लाक में RCB ने खड़ीदा है तो गाइस कितना फाइदा होगा आप कमेंट सेक्षन में जरूर बताइएगा कि Aaron Finch को खड़ित कर क्या Aaron Finch सांदार परदर्शन कर पाएंगे RCB के लिए तो कमेंट सेक्षन में ये जरूर बताइएगा तो गाइस ये बता देते कि Aaron Finch एक T20 Batsman है तो जरूर अच्छा परदर्शन कर सकते RCB के लिए क्योंकि ओपनिंग के भी भूमिका नहीं भा सकते और ओपनिंग करते नजरा सकते आई पेल 2020 में RCB के लिए फिर उसके बाद आते है Chris Morris Chris Morris को RCB ने 10 करोड में खड़िदा है तो Chris Morris को RCB ने 10 करोड में खड़िदा है तो कितना फायदा होगा RCB को ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा लेकिन गाइस Chris Morris एक संदार और रॉंडर भूमिका भी नहीं भा सकते हैं क्योंकि एक संदार बॉलर भी हैं साथ में बैटिंग भी करते हैं लंबे लंबे सॉट भी लगाते तो रॉंडर की भूमिका क्रिस निभा सकते RCB के लिए तो RCB ने इनको 10 करोड में खड़िदा है फिर तर नमबर प्याते हैं उस्ट्रेलियन बैट्समें जसुवा फिलिपे जसुवा फिलिपो को RCB ने 20 लाक में खड़िदा है और गाइज इनको RCB क्यों खड़िदा है तो गाइज यह एक संदार बैट्समें है तो RCB के मीडियल आउडर का कमान सम्हाद सकते हैं और इनका T20 रिकॉड है 17 मैच में 392 में रन और इनका एवरेज है बैटिंग एवरेज 35.6 का एवरेज है फिर उसके बाद आते हैं चौते पे ऑस्टेलियन बॉलर केन रिच डर्सन जैसा कि आप लोग जानते हैं कि के रिच डर्सन को RCB ने 4 करोड में खड़िदा है तो गा पाद आते पाठवे नंबर पे करणाटक के डॉमेस्टिक प्लियर पावन्देश पांडे पावन्देश पांडे एक बार फिर चूश गया है RCB के लिए पहले भी खेल चुके RCB के लिए लेकिन उतना मौका नहीं मिला था लेकिन इस बार साथ पांडे को मौका मिल सकता है बीस लाक में खड़ीदा इन्होंने टीट वन टीप 20 मैच खेले हैं और तावरत तो रन बनाया है 426 रन बनाये हैं इनका बैटिंग एवरेज है 47.33 का उसके बाद आते हैं गाइल अस्टेन तो करोड में आर्टीवी ने डेल अस्टेन को खड़ीदा है फिर से आर्टीवी के लिए खेलते नजर आएंगे डेल अस्टेन इन्जिरी इस्यू कुछ नहीं है तो आर्टीवी के रेगुलर प्लेइंग लेविन के हिस्सा बन सकते हैं फिर इसके बाद सत्वे नमबर पे आते हैं सहबाज अहमद इसको RCV ने 20 लाक रुप्या में खड़ीदा है फिर इसके बाद आठवे नमबर पे आते हैं सिलंकर बॉलर इसरु उधाना जो RCV ने 50 लाक में खड़ीदा है जैसा कि आप चानते हैं कि यह एक लेफटाम फास्ट बॉलर है उसके बाद काईस आरसी वी ने आपके पसंदीदा प्लेयर्स को नहीं खड़ीदा या नहीं खड़ीद पाया असे लिए जा लेते हैं किन भी सेसमारियों को RCV नहीं खड़ीद पाया तो सबसे पहले यह आते हैं जैसन टोई तो गाइस जेसन रोई को भी RCB नहीं खड़िद पाया और जेसन रोई डेली कैपिटल्स के हिस्सा बन गया है एक करोड़ पचास लाक में तो गाइस जेसन रोई ओपनिंग के भूमी का निभा सकते थे RCB के लिए लेकिन ऐसा नहीं हो पाया और जेसन रोज चल गए देली कैपिल्स में फिर उसके बाद सेकेंड पेज सीमरन हेट मायर सीमरन हेट मायर भी देली कैपिल्स के लिए खिलते नहीं जाराएंगे आई फिर 2020 में क्योंकि देली कैपिल्स ने भी सिमरन हेटमयर को खड़िद लिया लेकिन गाइज जिस तरह से इंडिया के खिलाफ परदसन किए ति सिमरन हेटमयर तो लगता था कि RCB सिमरन हेटमयर को फिर से अपने टीम में स्मिल करेगा लेकिन ऐसा नहीं हो पाया फिर उसके बाद आते हैं गाईज रॉबिन उठपा रॉबिन उठपा भी आर्सीवी में सामील नहीं हो पाया है रेजस्थान रोयल के लिए खेलते नहीं जाराएंगे आइपल 2020 में क्योंकि रेजस्थान रोयल ने तीन करोड में रॉबिन उठपा को खड़िद लिया फिर उसके बाद आते हैं गाइस थारिटन मैक्सवेल ग्लाइन मैक्सवेल को भी आर्सीवी नहीं खळित पाया जासा कि हम लोग जानते थे कि ध Авको सरतवर के सब्सक्राइब 546 लाइफ क्लाइब 10 करोड 75 लाग में पिर इस महत्मपुर्न खेलाडी में आर्सीवी के लिए सबसे पहले आते थे Pat Cummins जो कि ऐसा भी नहीं हो पाया और Pat Cummins को भी KKR खरीद लिया और 15 करोड 50 लाक में Pat Cummins को KKR ने खरीदा सब्सक्राइब करके जरूर बताएब कि क्रिस मौरिस को खरीदने के बाद क्या IPL 2020 का किताब RCB जीप पाएगा क्या इन तोलों खिलारी को खरीदने के बाद क्या बाइलेंस बन गया तो कमेट सेक्शन में जादी जाकर बताएगे तो फिलार वीडियो में आज के लिए इतना जाद के लेडियो में झाल झाल